हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की। इसमें से जो सबसे ज़्यादा प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे वो रहेंगे उत्तराखंड के, लगभग लगभग सोलह से सत्रह प्रश्न, छः से सात प्रश्न रहेंगे हिंदी के, बाकी जो बचे प्रश्न वो रहेंगे जीके के। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तीस में से आपका स्कोर कितना रहा ये भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। ये सीरीज हमारी हर रोज आती है हफ्ते के छः दिन, और जो सातवें दिन होता है यानी कि संडे के दिन, उस दिन आपके लिए फुल प्रैक्टिस सेट रहता है। आजकल तो पुराने पेपर दिए जा रहे हैं एक दो दिन, मतलब कि दो हफ्ते से। जैसे ही जो है ये कोचिंग संस्थान खुल जाएंगे तो उसके बाद आपके लिए फुल प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगा, तब तक आपको पुराने पेपर इस तरह से मिलते रहेंगे। तो इसके बाद बात करेंगे दोस्तों जो कल का प्रश्न था उसकी। आज जो आपका प्रश्न है वह है राज्य किसान आयोग का गठन कब हुआ था, या फिर कहें कि उत्तराखंड में किसान आयोग का गठन कब हुआ था, ये आपको बताना है। किसान आयोग का गठन कब हुआ था, उत्तराखंड में किसान आयोग का गठन कब हुआ था, या फिर राज्य किसान आयोग का गठन कब हुआ था, क्योंकि इस कैसे भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। राष्ट्रीय किसान आयोग अलग है और जो हमारे राज्य का किसान आयोग है वो अलग है, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब बात करते हैं जो कल का प्रश्न था उसकी। कल का जो प्रश्न था, राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो कहाँ स्थित है, तो लगभग लगभग इन्होंने सही बताया है, लगभग लगभग सभी ने निगलाट नैनीताल में है। राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो निगलाट नैनीताल में, और इसी से मिलता जुलता है वो भीमताल में है। राष्ट्रीय शीत जल मत्स्यिकी अनुसंधान केंद्र वो है भीमताल में, और राष्ट्रीय पादप एवं जैविक अनुसंधान निदेशालय ये है निगलाट नैनीताल में। तो लगभग लगभग सभी ने सही इसको बताया हुआ है। आज हमारा पहला प्रश्न है, शुरुआत होगी हिंदी से, और पहला प्रश्न है लोकोक्ति है, ये आपको बताना है। पैसे से ही आदमी की इज्जत है, पैसे से ही आदमी की इज्जत है के लिए निम्नलिखित में से उचित लोकोक्ति का चयन कीजिए। तो इनमें से आपको इसका सही उत्तर बताना है, पर बात भी यहाँ पर बिल्कुल सही कही हुई है कि पैसे से ही आदमी की इज्जत है। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसका सही हो सकता है। होनवार बीरवान के होत चिकते बात, ये तो नहीं होगा क्योंकि बचपन से इसके लक्षण ठीक ठाक होते हैं, तो इस तरह का है। अगला ऑप्शन है जर है तो नर नहीं तो खंडहर। अगला है जैसे तेरी कामरी वैसे मेरे गीत, अपनी पगड़ी अपने हाथ, ये तो इज्जत वाला हो गया कि अपनी पगड़ी अपने हाथ। तो जो इसका सही उत्तर है, जो सही उत्तर दिया हुआ था इसका आयोग के द्वारा, ये हो जाएगा जर है तो नर नहीं तो खंडर। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, पैसे से ही आदमी की इज्जत है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर, जर है तो नर नहीं तो खंडर। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी रचना प्रसिद्ध कथाकार मन्नू भंडारी की नहीं है? मन्नू भंडारी और महादेवी वर्मा, तो इनसे एग्जाम में आपको निश्चित रूप से प्रश्न देखने को मिलेंगे, मिल जाएंगे। किसी एग्जाम में मन्नू भंडारी, अगले एग्जाम में फिर महादेवी वर्मा, फिर किसी में मनोहर श्याम जोशी, किसी में कोई, तो यहाँ से प्रश्न जरूर आता है। मन्नू भंडारी की रचना कौन सी नहीं है, यानी कि तीन रचना उनकी है और एक नहीं है।
इनकी रचना अकेली है, अकेली और अकेली में सोमा बुआ पात्र है, अकेली तो है इनकी, और यही सच है ये भी है, नई नौकरी ये भी है, तो ये तीनों हैं। बाकी जो पिंजरे की उड़ान है ये नहीं होगा क्योंकि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। मन्नू भंडारी का जन्म की बात करें 1931 में हुआ था इनका जन्म मध्य प्रदेश में, और ये आपको बिल्कुल याद रखना है, मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था 1931 में, और अभी लगभग लगभग उन्नीस सौ इकतीस से मान के चलिए 2021 तक लगभग लगभग अभी नब्बे साल की हैं। और इनके बारे में आपको याद रखना है मन्नू भंडारी के बारे में, 2008 में इनको, हाँ 2008 में इनको व्यास सम्मान प्राप्त दिया गया था, व्यास सम्मान एक कहानी ये भी के लिए, एक कहानी यह भी के लिए इनको 2008 में व्यास सम्मान प्राप्त हुआ था। बाकी इनका उपन्यास एग्जाम में आते रहते हैं, उपन्यास जैसे आपका बंटी इनका उपन्यास है, किस विधा की रचना है, इस तरह से भी एग्जाम बन जाता है। आपका बंटी इनका उपन्यास है, और महाभोज इनका उपन्यास है, महाभोज भी है, और एक इंच मुस्कान भी है, एक इंच मुस्कान ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है आने वाले किसी एग्जाम में, सिर्फ यही पूछ लिया जाए कि एक इंच मुस्कान किसका है, किसका उपन्यास है, एक इंच या किस विधा की रचना है, तो एक इंच मुस्कान, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये भी एग्जाम में बन सकता है। तो ये सब याद रखिएगा, इसका सूत्र हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पिंजड़े की उड़ान। बाकी अकेली, नई नौकरी और यही सच है। अगला है यह कहानी रोचक है मैं यह विशेषण का कौन सा भेद है। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। निश्चित संख्यावाचक, संकेतवाचक, गुणवाचक या फिर सार्वजनिक। तो निश्चित संख्यावाचक, तो आपको संख्यावाचक देख के तो आप बिल्कुल यहाँ पर काट दीजिए, गुणवाचक भी नहीं है, संकेत भी नहीं है, तो इसका सूत्र हो जाएगा सार्वजनिक। तो यह है कहानी रोचक है, तो यह है इसमें जो है ये सार्वजनिक विशेषण है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में निश्चित रूप से आते हैं। अगला क्वेश्चन है मैं आप पर श्रद्धा करती हूँ, यहाँ पर थोड़ा मैं आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, तो ये मैं है, मैं आप पर श्रद्धा करती हूँ। प्रस्तुत वाक्य में त्रुटि है जिसका शुद्ध रूप कोई एक विकल्प में है, वह विकल्प कौन सा है। मैं आप में श्रद्धा करती हूँ पहला ऑप्शन है, मैं आपकी श्रद्धा करती हूँ ये तो बिल्कुल नहीं होगा, मैं आपकी श्रद्धा करती हूँ, मैं आप, मैं आपकी श्रद्धा रखती हूँ, मैं आपकी श्रद्धा करती हूँ, तो ये भी नहीं होगा। मैं आपके प्रति श्रद्धा रखती हूँ, बिल्कुल सही लग रहा है देखने में भी और पढ़ने में भी, मैं आपके प्रति श्रद्धा रखती हूँ, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है लोहा मानना मुहावरे का अर्थ है। लोहा मानना मुहावरे का अर्थ है, इनमें से आपको बताना है श्रेष्ठता स्वीकार करना, बुद्धिमान होना और शक्तिशाली बनना या फिर पराजय स्वीकार करना। तो जिन्होंने ऑप्शन नंबर डी किया है पराजय स्वीकार करना, तो मैं आपको आयोग की जो आंसर की के अनुसार बता रहा हूँ श्रेष्ठता स्वीकार करना, क्योंकि ज़्यादा जो सटीक उत्तर है इसका लोहा मानना वो है श्रेष्ठता स्वीकार करना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लोहा मानना, श्रेष्ठता स्वीकार करना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। लोहा मानना यानी कि श्रेष्ठता स्वीकार करना, बुद्धिमान होना इस तरह का ये भी नहीं।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से तुरंग किसका समानार्थी है? यानी कि समानार्थी या पर्यायवाची आप कहिए, सरिता नहीं, नदी जल, लहर तरंग अलग चीज़ है, बिजली तो खैर दामिनी अलग चीज़ है। तो तुरंग हो जाएगा घोड़ा का अश्व, घोड़ा, तुरंग, बाजी, हई, घोटक, ये सब। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि संधि के किस मूल भेद के अंतर्गत हैं? तो ये भी एग्जाम में आया हुआ था, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, स्वर संधि। तो ये स्वर संधि के सभी भेद हैं। बाकी स्वर संधि जैसे संधि जो होती है वो तीन प्रकार की होती है, वो कौन सी यहाँ पर है? स्वर संधि है, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि है। बाकी जो स्वर संधि है इसी के भेद हैं दीर्घ संधि, यण संधि, वृद्धि संधि और यण संधि और अयादि संधि। और आयोग ने संधि में ही ये सभी यहाँ पर दे रखे हैं, जैसे इतने, जैसे दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, आदि संधि। पर व्यंजन संधि उतना कोई भारी टॉपिक टॉपिक है नहीं कि कोई मुश्किल हो, विसर्ग संधि भी इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो आप पढ़ सकते हैं। और हिंदी में दोस्तों एक प्रश्न है जो आपको बताना है, ये भी आयोग ने पूछा हुआ था, जो अभी तक वीडियो को देखने को जरूर बताएगा। वह मुझसे अलग रहता है, इसमें कौन सा कारक होगा? ये भी आयोग ने ए, मतलब कि 2018 में आया था किसी एग्जाम में, तो वह मुझसे अलग रहता है, इसमें कौन सा कारक होगा? तो इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में आए थे, आप कहेंगे कि नहीं आए थे, नहीं आया था ये प्रश्न, लेकिन एग्जाम में आया हुआ प्रश्न था। तो वह मुझसे अलग रहता है, इसमें कौन सा कारक होगा, ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, अब यहाँ से होगी हमारी उत्तराखंड शुरू है। एक तरफ तहसील दिए हुए हैं, एक तरफ जिला और ब्लॉक, तहसील, कुछ भी इस तरह से मिलाने के लिए आ सकता है, या विधानसभा क्षेत्र मिलाने के लिए कुछ भी, जैसे मंदिर हैं या कुछ भी जो जो संस्थान है, कुछ भी मिलाने के लिए इस तरह से आ सकता है, मंदिर कुछ भी कह लीजिए। तो यहाँ पर जो प्रश्न है, यहाँ पर आपको मिलाना है। कालसी देख के आपके मन में सीधे सीधे देहरादून, कालसी कालकूट सीधे सीधे देहरादून, कर्णप्रयाग चमोली, खटीमा उधम सिंह नगर, श्रीनगर पौड़ी। खैर ये ज़्यादा आपको किसी को दिक्कत नहीं होगी कि ये ऑप्शन मिलाने में, क्योंकि सभी लोग जो नए हैं उनको थोड़ी दिक्कत हुई होगी, जो अनुभवी हैं उनके लिए बिल्कुल आसान प्रश्न है। तो कालसी, देहरादून, कर्णप्रयाग हो जाएगा चमोली में, और खटीमा हो जाएगा कहाँ? उधम सिंह नगर में, श्रीनगर पौड़ी। खैर श्रीनगर के बारे में कौन नहीं जानता, इसका सूत्र हो जाएगा। तो ये सभी आपको बिल्कुल याद रखने, बाकी ऑप्शन में आपको कहीं ना कहीं मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, सोनप्रयाग में सोनगंगा नदी का संगम रामगंगा से होता है, भागीरथी यमुना नहीं, ये मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में है। तो ये सोनप्रयाग क्योंकि रुद्रप्रयाग में है तो सोनप्रयाग में सोनगंगा का संगम मंदाकिनी से होता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही। बाकी भागीरथी उत्तरकाशी, यमुना उत्तरकाशी, ये रामगंगा पूर्वी पश्चिमी अलग अलग हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि रुद्रप्रयाग वाली है तो सोनप्रयाग, तो एक ही ऑप्शन है राम मंदाकिनी, यहाँ पर सोनगंगा और मंदाकिनी सोनप्रयाग में। सूर्यप्रयाग भी वही है।
रुद्रप्रयाग में ही। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एजेंसी उत्तराखंड में ऊर्जा के क्षेत्र में कार्यरत नहीं है? तो ये यहाँ पर पूछा गया है कौन सी एजेंसी उत्तराखंड के क्षेत्र, सॉरी जो ऊर्जा के क्षेत्र में कार्यरत नहीं है। उत्तराखंड पर्यटन विकास एजेंसी, अब आपको देख के लग गया होगा कि उत्तराखंड पर्यटन विकास एजेंसी, अब ऊर्जा के क्षेत्र में यहाँ पर पर्यटन का ये पर्यटन विकास एजेंसी का तो कोई काम नहीं, तो यही हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। बाकी उरेडा की बात करें, उरेडा की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 2001 में। उरेडा की स्थापना हुई थी जुलाई 2001 में, हाँ जुलाई 2001 में हुई थी उरेडा की स्थापना, और इसका हेडक्वार्टर है देहरादून में है उरेडा, तो ये भी है। और बाकी जो उत्तराखंड जल विद्युत निगम है लिमिटेड है, इसकी स्थापना 2001 में हुई थी, तो ये भी देहरादून में ही है। उत्तराखंड पावर कारपोरेशन लिमिटेड, तो इसकी स्थापना यानी कि यूपीसीएल, इसकी स्थापना भी 2001 में हुई थी। तो बाकी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही उत्तर। उरेडा की स्थापना आ सकती है, उत्तराखंड जल विद्युत निगम आ सकता है, तो ये मैंने आपको बताया दिया 2001, और उरेडा का भी बताया दिया 2001, देहरादून में इसका मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन है, घोड़ाखाल सैनिक सैनिक स्कूल घोड़ाखाल नैनीताल उत्तराखंड कब स्थापित किया गया? तो सैनिक स्कूल घोड़ाखाल नैनीताल उत्तराखंड कब स्थापित किया गया? 7 अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन को, 21 फरवरी 1948 को, या 15 जुलाई 1990 को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसकी स्थापना हुई थी 21 मार्च उन्नीस सौ छियासठ को, क्योंकि यहाँ पर कोई ऑप्शन है नहीं तो ऑप्शन नंबर डी की तरफ हम जाएंगे 21 मार्च उन्नीस सौ छियासठ को, क्योंकि किसी एग्जाम में आता है इसकी स्थापना किसने की थी, फिर किसी एग्जाम में आता है यहाँ पर देखिए ऑप्शन ही नहीं दिए कि जिसमें ऑप्शन ये इसकी स्थापना हुई थी इक्कीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ को। तो पिछली बार एक अलग एग्जाम हुआ था उसमें इक्कीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ ऑप्शन दिया हुआ था, और यहाँ पर ऑप्शन दिया ही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हम करेंगे। तो इक्कीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ को घोड़ाखाल नैनीताल उत्तराखंड, तो यहाँ पर सभी दिया हुआ है। सैनिक स्कूल की स्थापना जयमल्ल सिंह के द्वारा ये की गई थी, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से मिलान कीजिए। एक तरफ व्यक्ति का नाम दिया है, एक तरफ उपनाम। तो एक नंबर के लिए भी उत्तराखंड का गांधी कौन है, एक नंबर के लिए कई बार ठगुली देवी कौन है, गुमानी पंत कौन है, एक नंबर के लिए सिंगल में बना है, पर यहाँ पर आपको मिलान करना है। तो गोविंद बल्लभ पंत एकमात्र व्यक्ति उत्तराखंड के अभी तक ज्ञात इतिहास में भारत रत्न, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका सही उत्तर। एक हम करेंगे तीन। ठगुली देवी टिंचरीमाई, ठगुली देवी टिंचरीमाई दीपा नौटियाल इनका वास्तविक नाम था, और ठगुली देवी टिंचरीमाई इंद्रमणि बडोनी, खैर लगभग सभी लोग इनके बारे में जानते होंगे। इंद्रमणि बडोनी उत्तराखंड के गांधी, कुमानी पंत, लोकरत्न पंत, लक्ष्मी नंदन पंत, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। तो ये सब याद रखेगा, बाकी ये ए बी सी डी तो खैर आप वहाँ जब एग्जाम में होंगे तब आप टिक करेंगे, बाकी यहाँ से आप याद रखेगा। बाकी माना आपको एक दो किसी के बारे में नहीं पता है तब आप ऑप्शन की तरफ जाएंगे तो आसानी से आप पकड़ लेंगे। ये यहाँ पर देखिए, जैसे गोविंद बल्लभ पंत है तो भारत रत्न, तो भारत रत्न दो ऑप्शन में है, ठगुली देवी टिंचरी माई। तो तीन का एक करेंगे तो सिर्फ एक ही इतने में ही हमारा उत्तर आ गया है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी ये आप याद रखिएगा, गोविंद वल्लभ पंत भारत रत्न, ठगुली देवी टिंचरी माई, इंद्रमणि बडोनी उत्तराखंड का गांधी, कई बार बना एग्जाम में, कुमानी पंत लोक रत्न। तो ये सब याद रखिएगा, एग्जाम में सीधे सीधे देखने को मिल सकता है प्रश्न। अगला क्वेश्चन है, नागदेव ताल में स्थित है। तो यहाँ पर आपको भरना रहेगा, नागदेव ताल उधम सिंह नगर में है, बिल्कुल नहीं है क्योंकि द्रोण ताल ये सब उधम सिंह में है, गिरिताल, चंपावत, श्यामला ताल, झिलमिल ताल, कालसी देहरादून या फिर रानीखेत अल्मोड़ा। तो नागदेव ताल रानीखेत अल्मोड़ा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। नागदेव ताल रानीखेत अल्मोड़ा में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए और जाते जाते वीडियो को एक शेयर भी जरूर करेगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में पंच प्रयाग है। अब यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से भी एग्जाम में आया था, सारे सारे कई बार इनसे ही बनता है कि इस प्रयाग में कौन सा संग, नदी संगम होता है, जैसे नंद प्रयाग में, कर्ण प्रयाग में, रुद्र प्रयाग में, देव प्रयाग में, शिव प्रयाग में। तो इनमें से यहाँ पर दे दिया कि जो पंच प्रयाग हैं वो ही कौन कौन है, सारे पांच प्रयाग आपको यहाँ पर बताने हैं। तो जिनको नहीं पता है तो उनके लिए अच्छा क्वेश्चन है, जो लोग नए हैं। बाकी जो अनुभवी हैं उनके लिए तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। बाकी शिव प्रयाग यहाँ से हटा दिया, एक ऑप्शन यहाँ पर दिख गया मुझे, यहाँ पर भी बी वाले ऑप्शन में फिर यहाँ पर शिव प्रयाग है और यहाँ पर केदार प्रयाग दे दिया तो तीसरे ऑप्शन में, तो ये भी बिल्कुल गलत हो जाएगा। बाकी तीन ऑप्शन तो ऐसे हट गए। बाकी आप देखिए नंद प्रयाग, अलकनंदा नंदाकिनी, कर्ण प्रयाग अलकनंदा पिंडर, रुद्र प्रयाग अलकनंदा मंदाकिनी और फिर देव प्रयाग हो जाएगा यहाँ पर जो अगला है देव प्रयाग, और फिर अगला हो जाएगा विष्णु प्रयाग। तो जैसे सबसे पहले आप ऊपर से याद रखिएगा, जैसे पहले नंबर पर आएगा विष्णु प्रयाग, अलकनंदा और धौली गंगा है विष्णु गंगा, फिर विष्णु के बाद अगला जो आएगा नंद प्रयाग, अलकनंदा और नंदाकिनी, फिर अगला जो आएगा कर्ण प्रयाग, अलकनंदा और पिंडर, फिर उसके बाद हम पहुंचेंगे कहाँ, रुद्रप्रयाग में, अलकनंदा और मंदाकिनी, और फिर अलकनंदा तो रहेगी, फिर यहाँ पर रहेगी भागीरथी, भागीरथी, तो ये हो जाएगा देवप्रयाग। तो ये सब बिल्कुल याद रखिएगा, इस तरह से पंचप्रयागों के क्रम है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का, उत्तराखंड राज्य का शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नरेंद्र नगर, पौड़ी, हरिद्वार या फिर देहरादून। तो पहले ये हुआ करता था कहाँ, नरेंद्र नगर में, और वर्तमान में ये देहरादून में स्थित है। और इसकी स्थापना जो हुई थी हुई थी जनवरी 2002 में, और ये देहरादून में है। उत्तराखंड राज्य का शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, तो ये हो जाएगा देहरादून, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, फूलदेई त्यौहार मनाया जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, जैसे अभी जो हाल ही में एग्जाम आता उसमें आया था कि जो बसंत पंचमी है वो किस देवी को सम्मान देने के लिए मनाया जाता है, जैसे लक्ष्मी, सरस्वती, दुर्गा, काली, इस तरह से कुछ बना था एग्जाम में। तो यहाँ पर ये भी एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। फूल देवी त्यौहार मनाया जाता है, खैर आप इस को भली भांति जानते होंगे। तो फूल देवी माघ में तो नहीं, माघ में तो घुघुतिया मनाते हैं, बैसाख में तो बिस्सू जैसी अलग है, माघ माह की पंचमी तिथि नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चैत मास की संक्रांति, फूल देवी। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो इसके बाद अभी छः से सात प्रश्न और बचे उत्तराखंड के अंत में आएंगे। अगला है यहाँ पर कंप्यूटर का क्वेश्चन है, OCR का पूर्ण रूप है। तो ये आपको बताना है OCR का पूर्ण रूप इनमें से क्या होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा optical character recognition, option number C हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। OCR optical character recognition, option number C हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर, OCR। अगला क्वेश्चन है, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दर्शन प्रणाली है। तो ये आपको यहाँ पर बताना है कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दर्शन प्रणाली कौन सी है। न्याय दर्शन नहीं, न्याय दर्शन अक्षपाद गौतम है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली, तो सांख्य दर्शन हो जाएगा इसका सही उत्तर। उत्तर मीमांसा ये बादरायण है और इसका सही उत्तर हो जाएगा कपिल मुनि, सांख्य दर्शन, न्याय दर्शन अक्षपाद गौतम। तो इस तरह से यहाँ से भी क्वेश्चन जरूर आते हैं एग्जाम में, किसी न किसी एग्जाम में। तो कपिल मुनि ऑप्शन नंबर सी सांख्य दर्शन। अगला क्वेश्चन है, जादू गोड़ा निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क, मैंगनीज, सोना या फिर यूरेनियम। तो जादू गोड़ा जो कि कहाँ स्थित है? झारखंड में, तो ये है यूरेनियम के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर, जादू गोड़ा यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध संगीति के चार आयोजकों का सही क्रम क्या है? कई बार इस तरह से होता है कि सिर्फ चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके समय में, तीसरी किसके समय में, पहली किसके समय में, तो यहाँ पर सभी सभी दिए गए हैं। चारों बौद्ध संगीति का सही क्रम आपको बताना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा अ का, अ और क। तो ये आपको देखना, सबसे पहले अ आएगा तो अशोक की का, तो अ का, लेकिन यहाँ पर आपकी ट्रिक में देखिए फिर यहाँ पर तो मिलते जुलते पहले अशोक आ गया, पर यहाँ पर पहले में होगा अजात शत्रु, अजात शत्रु है, फिर का से होगा कालाशोक, फिर अशोक, फिर कनिष्क। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही, क्योंकि जो अ का अ वाली ट्रिक है तो यहाँ पर अशोक, कालाशोक, अजात शत्रु, कनिष्क, तो फिर यहाँ पर हमारा गेम बिगड़ भी सकता था। तो अजात शत्रु पहले आएगा कुल मिला के, बाकी कालाशोक, अशोक, कनिष्क। तो इसी तरह से रा, व, पा, कु, इस तरह से भी आ सकते हैं आप। रा से राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, कश्मीर। तो इस तरह से, तो ये अजात शत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क, तो ये चारों बौद्ध संगीतियों का क्रम है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर।
अगला क्वेश्चन है, सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा हुई थी? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। अठारह सौ बयानबे का भारत परिषद अधिनियम, 1935 का भारत सरकार अधिनियम, 1919 का मांटेंगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म या फिर 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म। तो भारत शासन अधिनियम, इसका तो खैर बहुत बड़ा, इसके बारे में बहुत कुछ है। बाकी ये मांटेंगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कब आया था ये भी आता है एग्जाम में, तो 1919 में। मार्ले मिंटो रिफॉर्म कब आया था ये भी आता है 1909 में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म में जो सुधार था मार्ले मिंटो, इसी में ही सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है और ये भी एग्जाम में जरूर आता है यहाँ से प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार का निषेध करता है? बाकी आपने बिल्कुल सही पढ़ा है कि अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 17 में है। बाकी इस तरह से आयोग जो है ये लंबा चौड़ा कुछ भी आपके सामने रह सकता है, तो ऑप्शन नंबर बी आपको बिल्कुल सही याद रखना है। अस्पृश्यता आप बिल्कुल समझ गए होंगे, अनुच्छेद 17 में ही है, बाकी आपका उत्तर गलत नहीं हो रहा है यहाँ पर। अनुच्छेद 18 में जैसे उपाधियों का अंत के बारे में है, अनुच्छेद 16 में लोक नियोजन में अवसर की क्षमता, अनुच्छेद 15 में है धर्म, जाति, लिंग, जन्मस्थान आदि के आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा इस तरह का। तो इसका सूत्र हो जाएगा अस्पृश्यता का उन्मूलन, अनुच्छेद 17, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई का अस्तित्व किस वर्ष में हुआ? 1912, 1915, 18 या फिर 25? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई 1925 में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। आखिरी क्वेश्चन, उसके बाद उत्तराखंड शुरू हो गया। यहाँ पर देखिए गढ़वाली फिल्म आ गया है। अगला प्रश्न, संघ सरकार द्वारा अर्जित कौन से राजस्व को राज्य सरकार में वितरित नहीं किया जाता है? उत्पाद शुल्क, आयकर या फिर सीमा शुल्क। तो इसमें से सीमा शुल्क हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी आयकर, उत्पाद शुल्क ये सब किए जाते हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा सीमा शुल्क, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाली फिल्म जगवाल के निर्देशक थे बलराज नेगी, अली अब्बास जाफर, पारेश्वर गौड़ या फिर मोहन उप्रेती। तो मोहन उप्रेती तो पर्वतीय कला केंद्र से संबंधित थे, उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापना की थी दिल्ली में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जगवाल, पारेश्वर गौड़, उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म आई थी, ये इसके निर्माता निदेशक थे, निर्माता निदेशक पारेश्वर गौड़। तो ऑप्शन नंबर, और जो इसमें हीरोइन थी वो थी कुसुम बिष्ट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पारेश्वर गौड़ उन्नीस सौ तिरासी में जगवाल फिल्म के निदेशक, निर्माता निदेशक। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1934 में किस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया था? बाकी ये जो पत्रों की बात करें तो यहाँ पर जैसे शक्ति है तो ये भी बद्रीदत्त पांडे ने निकाला था 1918 में अल्मोड़ा से। बाकी सभी के सभी को जो ऑप्शन है इसमें वो सभी अल्मोड़ा से निकले हुए हैं लगभग लगभग। समता ये भी अल्मोड़ा से निकलता है, और स्वाधीन प्रजा ये भी अल्मोड़ा से विक्टर मोहन जोशी के द्वारा निकाला गया था उन्नीस सौ तीस इकतीस के समय। अल्मोड़ा अखबार, इसमें तो इसके तो नाम में ही अल्मोड़ा लगा लगा है और सभी को इस बारे में पता भी है कि अल्मोड़ा अखबार अठारह सौ इकहत्तर में।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा समता। तो 1934 में, वर्ष 1934 से किस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया? तो समता हो जाएगा मुंशी हरिप्रसाद टमटा। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो समता इस तरह का एक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इनके द्वारा भी इस तरह का कुछ निकाला गया था समता। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी समता 1934 में अल्मोड़ा से। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस जिले में एस्बेस्टस खनिज पाया जाता है? उत्तरकाशी, पिथौरागढ़, बागेश्वर, रुद्रप्रयाग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रुद्रप्रयाग में एस्बेस्टस पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र नहीं है? दमामा, मसकबीन, हुड़का या फिर तगड़ी। तो तगड़ी तो एक जो कि परिधान इसे कह सकते हैं, जैसे कि ये पहना जाता है कहाँ? ये पहना जाता है कमर में। तगड़ी या तिगड़ी तो कमर में पहना जाता है, तो यही नहीं होगा। बाकी मसकबीन आपको भली बात ही पता, दमामा, हुड़की ये सब उतना है नहीं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तगड़ी। अगला क्वेश्चन है, जीसी फ्रेंच द्वारा लिखी गई हिमालयन आर्ट पुस्तक का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? कई बार एग्जाम में बना है कि हिमालय आर्ट पुस्तक किसकी है, तो जीसी फ्रेंच की है। पहली बात तो आप यही याद रखें, खैर आपको याद भी होगा, पर इसका प्रकाशन कहाँ से होता है ये यहाँ पर पूछा गया है। गढ़वाल से, नई दिल्ली से, लखनऊ से या फिर लंदन से। तो इसका प्रकाशन हुआ था लंदन से, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। जीसी फ्रेंच द्वारा लिखित पुस्तक हिमालयन आर्ट लंदन से इसका प्रकाशन हुआ था, ऑप्शन नंबर सी। तो जीसी फ्रेंच हिमालयन आर्ट, तो ये बिल्कुल आप याद रखिएगा, तो यहाँ से प्रश्न आता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में आरक्षण नीति, उत्तराखंड में आरक्षण नीति के लागू करने के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे में किस समिति का गठन किया गया था? पर्वतीय जन विकास समिति 1950, तो ये तो होगा नहीं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन किया गया था। कब? उन्नीस सौ तिरानबे में। उत्तराखंड में आरक्षण नीति लागू करने के उद्देश्य से छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन उन्नीस सौ चौरानबे में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। तो ये थे आज के हमारे 30 क्वेश्चन, और कल को मिलेंगे एक धमाकेदार वीडियो में। अगर आपने इसके जो पुराने पार्ट नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में आप जा सकते हैं, वहाँ आपको मिल जाएगा आसानी से। बाकी सजेशन में भी वीडियो कोई ना कोई जरूर आ रही होगी, तो आप वहाँ से भी क्लिक करके देख सकते हैं। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, और जाते जाते वीडियो को एक शेयर भी जरूर करेगा। तो thank you friend, thank you so much. बाकी मिलते हैं कल को, अपना ध्यान रखिएगा।